ऐसा त्योहार जो सभी के लिए खुशियों की बहार लेकर आता है। इस त्योहार को लोग अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मनाना पसंद करते हैं। वैसे तो होली पर पहले ही सावधानियां बरतनी काफी जरूरी होती हैं, लेकिन गर्भवती महिलाएं होली खेलने का मन बना रही हैं तो आपको थोड़ा सा और सतर्क होने की जरूरत है। आज हम आपको कुछ ऐसे ही टिप्स बताने जा रहे हैं जो गर्भवती महिलाओं को होली पर सेफ रहने में मदद करेंगे। डांस ना करें। प्रेगनेंसी के पहले कुछ महीनों में खास ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि इस समय मिसकैरेज का खतरा सबसे ज्यादा होता है। होली पर गाने बजाने का प्रोग्राम तो होता ही है, ऐसे में आपको थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है। हो सके तो नाचना गाना बिल्कुल ना करें। ज्यादा लोगों से मिलने से बचें। होली का मौका और वो भी कोरोना के बीच, लिहाजा भीड़ भाड़ में जाने से और ज्यादा लोगों के संपर्क में आने से बचें। इस बार कोशिश कीजिए कि होली का त्योहार सिर्फ और सिर्फ परिवार के साथ ही मनाएं। जितने कम लोग होंगे कोरोना का खतरा उतना ही कम होगा। वाटर कलर्स का इस्तेमाल। वैसे तो होली के मौके पर कई तरह के रंग मौजूद हैं, लेकिन वाटर कलर्स कई तरह की सहूलियत देते हैं, जैसे इसमें पैर फिसलने का खतरा कम होता है। जाहिर है ये कलर्स गर्भवती महिला और उनके बच्चे दोनों को सुरक्षित रखेगा और रंग में भंग नहीं पड़ेगा। ऑयल या मॉइस्चराइजर यूज करें। होली के मौके पर आरामदायक कपड़े पहनें और उससे पहले पूरे शरीर में ऑयल या फिर मॉइस्चराइजर लगा लें। इससे ये फायदा होगा कि अगर आपको किसी ने रंग लगा भी दिया तो स्किन को ज्यादा रगड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उसके बिना ही कलर निकल जाएगा। मास्क नहीं है उतारना। इस बात का तो आपको खासा ध्यान रखना होगा कि वैक्सीन भले ही आ गई हो, लेकिन अभी कोरोना गया नहीं है, इसलिए मास्क का इस्तेमाल जरूर करें, खासकर वहां जहां पर ज्यादा लोग दिखाई दें। तो ये कुछ सावधानियां हैं जिन्हें गर्भवती महिलाएं बरतें। आपको ये जानकारी और हमारी रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट करके बताना मत भूलिएगा।